हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल CAREER ALFA में। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की जो भी इन्फॉर्मेटिव और इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको चैनल पर डालेंगे वो आपको रिसेंटली मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम रैंकिंग के बारे में बात करने वाले हैं। जब हम कॉलेज या इंस्टीट्यूट्स के बारे में बारे में या यूनिवर्सिटीज़ के बारे में देखना स्टार्ट करते हैं तो बहुत तरह की हमें रैंकिंग्स मिलती हैं। अब इसमें कौन सी गवर्नमेंट रैंकिंग है, किस पे हम ट्रस्ट करें या किस पे ना करें। बहुत सारी आपको प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस है, प्राइवेट कंपनीज है जो अपनी रैंकिंग आज के टाइम पे चला रही हैं और आपको रैंक रैंकिंग दे देते हैं। और हर कॉलेज अपने आप को कहता है कि भाई हम पाँचवें रैंक पे हैं, हम टॉप फाइव के अंदर आते हैं, हम टॉप टेन के अंदर आते हैं। ऐसे करके आपको हर एक कॉलेज का एडवर्टीजमेंट हमेशा आपको देखने को मिलता है। तो क्या एक्चुअल में क्या पैरामीटर्स होते हैं या गवर्नमेंट रैंकिंग और जिन पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं वो कौन कौन सी रैंकिंग्स है। तो देखिए यहाँ पर आपने दो तीन रैंकिंग के बारे में बात करूंगा। फिलहाल एक्सप्लेन तो मैं Atal Ranking को करूंगा, लेकिन यहाँ पर एक NIRF Ranking भी है, उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आप उसके बारे में भी चेक कर लें। वो भी एक ऑफिशियल रैंकिंग है जो कि गवर्नमेंट के थ्रू या ministry of education जिसको रिलीज करता है। और एक Atal Ranking है जिसका एक मेन मोटो था कि इनोवेशन और अचीवमेंट को बढ़ावा दिया जाए। तो Atal Ranking भी 2018 में स्टार्ट हुई थी, 2018 में। तो इसका क्या मुद्दा है, इसके बारे में पूरी हमें कंप्लीट एक्सप्लेनेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो I hope इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे ताकि आप एक अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके जाएं और आगे अगर आप किसी को बताना पड़े तो आप उसको Atal Ranking के बारे में जरूर बताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Atal Ranking जो है उसका पूरा नाम है ARIIA, Atal Ranking of Institutions of Innovation Achievement. Innovation Achievement से आप इनके नाम से ही समझ में आता है कि इनका जो विजन है, जो टारगेट है, वो इनोवेशन को बढ़ावा देना है। पिछले चार से पांच सालों में आपने देखा होगा कि बहुत तरह की ऐसी स्कीम्स आई हैं, स्टार्टअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, बहुत सारी ऐसी स्कीम्स गवर्नमेंट ने लॉन्च की हैं जिन्होंने, जिसमें हजारों करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट भी किया गया है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि बहुत बार हमें पता नहीं होता है कि भाई इतना जो हमने ऐड देखा गवर्नमेंट की तरफ से, शायद इससे पहले कभी ऐसे इनिशिएटिव्स नहीं लिए गए, लेकिन ये कुछ अच्छे इनिशिएटिव्स थे जो कि स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए कंट्री में उनको स्टार्ट किया गया। उसी के पैरेलली ये Atal Ranking, ताकि कॉलेज और इंस्टीट्यूट्स भी इसमें अपना योगदान दे पाएं, अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएं, इसलिए कॉलेज इंस्टीट्यूट्स को किस तरह से इस स्टार्टअप कल्चर में या इस, इस इनोवेशन वाले जो विजन में है उसमें इन्वॉल्व किया जाए, उसके लिए इन्होंने Atal Ranking को बनाया। अब Atal Ranking के जो कोर, कोर टीम मेंबर्स हैं या कोर मेंबर्स हैं वो कौन-कौन सी बॉडीज हैं और कौन-कौन से लोग हैं वो आपको जानना चाहिए। ये देखिए Atal Ranking में आपको यहाँ पर यूजीसी से लिया गया, यूजीसी के जो चेयरपर्सन है, एआईसीटी के जो चेयरमैन है अनिल डी सहस्त्रबुद्धे, ये उनका, और एआईसीटी से हो गया। और ये आप यहाँ पर आप देख सकते हैं एआईसीटी है, इनोवेशन सेल है, ministry of education है, है ना, और एनबीए है। एनबीए का आपने देखा होगा, एनबीए भी अपने कॉलेजेस को एक्रेडिटेट करता है, कॉलेजेस को अप्रूव करता है, नैक एक्रेडिटेशन कॉलेजेस को मिलता है। तो ये कुछ गवर्नमेंट जो बॉडीज हैं जो कि कहीं ना कहीं कॉलेजेस को इंस्पेक्शन या चेकआउट करने का काम करती हैं। काम समय समय पर उनको चेक किया जाता है कि कौन सा कॉलेज कैसी परफॉर्मेंस दे रहा है। तो यहाँ पर अब बात करते हैं कि कोर टीम के साथ साथ पहले हम पैरामीटर्स देखेंगे कि जब ये किसी कॉलेज को रैंक देते हैं। इसके बाद मैं जस्ट एक वीडियो और डालूंगा जिसमें आपको कॉलेजेस की रैंकिंग के बारे में कौन-कौन से कॉलेज हैं जिनको टॉप टेन या टॉप फाइव रैंकिंग मिली हुई है, चाहे वो इंजीनियरिंग के हो या नॉन टेक बैकग्राउंड के, नॉन टेक जैसे आपका टेक्निकल और नॉन टेक कोर्सेज में। इसमें पांच कैटेगरी में कॉलेज को रैंक किया गया है। देखिए यहाँ पर गवर्नमेंट वाले कॉलेजेस को अलग रैंकिंग दी गई है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज को अलग रैंकिंग दी गई है, प्राइवेट कॉलेज को अलग रैंकिंग दी गई है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को अलग अलग रैंकिंग दी गई है। टेक्निकल कॉलेजेस जो है, जो इंजीनियरिंग कराते हैं या टेक्निकल कोर्सेज कराते हैं, उनकी रैंकिंग अलग है और जो नॉन टेक कोर्सेज हैं उनकी रैंकिंग अलग है। अब इसमें आप कंफ्यूज बिल्कुल ना हो कि हमें कौन सी रैंकिंग चेक करनी है। आप जब भी जिस कोर्स में के लिए इंटरेस्टेड हैं, अगर आप बीटेक के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप बीटेक में टेक्निकल कोर्सेज में आप देखेंगे, टेक्निकल कोर्सेज के बारे में चेक करेंगे। और अगर आप नॉन टेक किसी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, उसके लिए आप चेकआउट कर रहे हैं, तो आप हमेशा नॉन टेक वालों को चेक करेंगे। तो पहले हम पैरामीटर्स देख लेते हैं, फिर आपको मैं और भी चीज़ें बताऊंगा। पैरामीटर्स में जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल नाइन पैरामीटर्स रखे हैं जो कि इन्होंने डिसाइड किए हैं, है ना। पैरामीटर्स यहाँ पर नाइन पैरामीटर्स आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, लेकिन इनके बारे में जानकारी थोड़ी सी क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। माइंडसेट डेवलपमेंट, देखिए जब स्टूडेंट फर्स्ट डे एडमिशन लेता है कॉलेज में और उसके बाद वो तीन से चार साल की अपनी डिग्री कंप्लीट करके बाहर निकलता है तो उसका माइंडसेट कित-, कितना डेवलप्ड हुआ है उसको भी मेजर करने के लिए यहाँ पर इन्होंने एक पैरामीटर बनाया है कि माइंडसेट डेवलपमेंट हम देखेंगे आपका ओवरऑल जो स्टूडेंट्स हैं या जो वहाँ पर आप, आपका एकेडमिक है, जो पढ़ाई का जो प्रोसेस है वो आप किस तरह से कितना इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं कि बच्चा वहाँ पे एक्चुअली में डेवलप होके निकल रहा है। टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस क्या है, टीचिंग और जो लर्निंग प्रोसेस है आपका वो किस लेवल तक कितना बेहतर है, वो चीज़ के लिए उन्होंने एक पैरामीटर रखा हुआ है। साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फैसिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना आपका बेहतरीन फैसिलिटीज और इंफ्रास्ट्रक्चर आप दे पा रहे हैं वो चीज़ यहाँ पर इन्वॉल्व की गई है। इनोवेशन डेवलप्ड, कितना आप इनोवेटिव बच्चों को बना रहे हैं, इनोवेशन के किस हद तक अपने कॉलेज में अपने उस इनोवेशन को कोई कल्चर दिया गया है, वहाँ पर बनाया गया है कि नहीं, वो चीज़ें। स्टार्टअप और स्टैब्लिश, कितने स्टार्टअप्स आप जनरेट कर पा रहे हैं या इंस्टीट्यूट्स इन्वॉल्व में जनरेट हो पा रहे हैं स्टूडेंट्स के थ्रू, कितने स्टार्टअप वहाँ पे चलाए जा रहे हैं, कितने पेटेंट वहाँ पर फाइल हो रहे हैं। इसके साथ साथ कोलेबोरेशन एंड इन्वेस्टमेंट, या कोई गवर्नमेंट बॉडी हो या प्राइवेट बॉडी हो, सब, सभी को ग्रो करना होता है, सभी को एक्सपेंड करना होता है। चाहे हम आई आई टीज़ की बात करें, एन आई टीज़ की बात करें या आई एम्स की बात करें या जो मैंने एम्स है, जो हमारे मेडिकल कॉलेजेस हैं, हर एक बॉडी अपने आप में ग्रो करना चाहती है ना कि हम और एक्सपेंड हों और अच्छे लेवल तक जा पाएँ। तो यहाँ पर कोलेबोरेशन और इन्वेस्टमेंट, देखिए गवर्नमेंट बॉडीज जो होती हैं वो हमेशा गवर्नमेंट से इन्वेस्टमेंट मांगती हैं और जो प्राइवेट बॉडीज होती हैं वो उनका खुद का सेल्फ इन्वेस्टमेंट होता है या फिर वो अपना किसी भी तरह से वो इन्वेस्टमेंट जो भी उनका फंड है उसको मैनेज करती हैं, अरेंज करती हैं। तो दोनों ही इन्वेस्टमेंट दोनों में ही होता है। अगर कोई ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट बॉडी है तो वो कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं, इन्वेस्टमेंट उनका नहीं होता है, इन्वेस्टमेंट वो लोग नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं। आईआईटी कानपुर है, उसका भी अपना फंड होगा, जो आईआईटी है कानपुर है उनका भी एक फंडिंग फंड का सिस्टम होगा जहां उनको पैसा मिलता होगा उनको आगे कोलैब करके आगे बढ़ने के लिए। अगर उन्हें किसी प्राइवेट कंपनी में कोलैब करना हो उसके लिए अगर उन्हें फंड की जरूरत है तो कोलेब्रेशन एंड इन्वेस्टमेंट में वो चीज़ें कवर हो जाती हैं। आईपी जो आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड कमर्शियलाइजेशन है वो एक पैरामीटर यहाँ पर बनाया गया है। इसी के साथ साथ देखिए एक्सपेंसेस एंड रेवेन्यू, ये भी इन्होंने कितनी अच्छी बात है कि उन्होंने ये एक्सपेंसेस और रेवेन्यू को भी यहाँ पर एक ऑप्शन में रखा कि भाई क्या आपके एक्सपेंसेस हैं और रेवेन्यू, ये एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर इन्होंने रखा। Initiatives of MOE, ministry of education के जो इनिशिएटिव्स हैं उनमें कितना इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, किस हद तक उसको सपोर्ट कर रहा है, वो एक पैरामीटर यहाँ पर इन्होंने बनाया है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। इसके साथ साथ हम कोर, कोर टीम पर देख लेते हैं। तो आप इन सारे पैरामीटर्स को मैं दिखाने का सिर्फ मुद्दा ये है कि आप समझ पाएँ कि जो Atal Ranking है उसमें कितने, किस हिसाब से कॉलेजेस को रैंक किया गया है। अब कई बार ऐसा होगा कि आपने उन कॉलेजेस का नाम बहुत ज़्यादा नहीं सुना होगा। जब मैं आगे के वीडियो में अभी आपको रैंकिंग के बारे में बताऊंगा तो शायद आपने कॉलेजेस के बारे में उतना नहीं सुना हो कि भाई इस कॉलेज को कहाँ से इतनी रैंकिंग दे दी है तो नया, तो वो में भी हो सकता है कि आपको नया लगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो इन कॉल इस पैरामीटर्स को फुलफिल कर रहा होगा तभी अटल ने उस कॉलेज को रैंक किया होगा। कई आपको नाम, नए नाम मिलेंगे जब हम रैंकिंग की बात करेंगे। इनके इंप्लीमेंटिंग पार्टनर्स हैं जो कि इस Atal Ranking को इंप्लीमेंट करने का, उनको चेकआउट करने का काम करते हैं। वो ministry of education है, ए आई सी टी है, एन बी ए है, इन्फ्लिबेनेट है और यू जी सी है। ये इंपॉर्टेंट बॉडीज़ हैं जो कि आज के टाइम पे एजुकेशन में अपना मेजर रोल प्ले कर रहे हैं इंडिया में, और ये बॉडीज़ हैं जो कि उन सारी चीज़ों को चेकआउट करने का काम करती हैं। तो I hope आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि Atal Ranking kya hai, उसको वो का क्यों स्टार्ट की गई और उसके पार्टनर्स कौन-कौन से हैं, उनका जो पैरामीटर है वो क्या क्या है। तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा ट्रस्ट कर सकते हैं Atal Ranking पे जब आपको कॉलेज का रैंकिंग देखने को मिलता है। जो है लास्ट में रिलीज होती है, जैसे 2022 की जो रैंकिंग आएगी वो लास्ट में आएगी। अभी 2021 में किन किन कॉलेजेस को रैंकिंग मिली हुई है उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है। So keep watching, stay connected, informative videos देखते रहें और इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहें। Thank you very much for watching this video.